चलो आज बनाते हैं हम लोग ये chawal ka ladoo जो तीज में तो ज़रूरी है, एकदम बनते ही हैं। तो आपकी तरफ ये तीज में ये chawal ka ladoo बनते हैं कि नहीं, आप मुझे ज़रूर बता रहे बताना। अगर इन केस नहीं भी बनते हैं तो कोई इशू नहीं है, आप घर में भी इसे बना सकते हो। खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही कम चीज़ों से ये बन के रेडी हो जाती है। इतने सारे लड्डू बस एक कप चावल से मैंने बना के यहाँ रेडी किया है। तो आप ज़रूर इसे एक और घर पे ट्राई करना और मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये chawal ka ladoo कैसे लगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो ना तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, लाइक किया करो और सब्सक्राइब करना एकदम मत भूलो। तो चलो आज बनाते हैं हम लोग ये chawal ka ladoo. बहुत ही कम चीज़ों से आज बना के हम लोग रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप चावल लिया है। तो यहाँ मैंने एकदम नॉर्मल चावल लिया, जो हम लोग ऐसे चावल बना बता बनाते हैं ना घर पे, बस वही नॉर्मल चावल है। तो यहाँ पे मैंने एक कप चावल लिया। एक दो बार इसे अच्छी तरीके से मैं पानी से वॉश कर लूँगी। उसके बाद फिर मैं इसे अच्छी तरीके से स्ट्रेनर में छान लूँगी। तो आप इस तरह से chawal ka ladoo बना के देखना, बहुत ही बढ़िया बनेगा। इनकेस अगर आपके घर में आपके घर में बच्चे हैं और वो हॉस्टल वगैरह में रहते हैं तो आप उन्हें भी बना के दे सकते हो और इसे महीनों तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो। उसके बाद फिर मैंने इसे अच्छी तरीके से जब छान लिया तो इसे मैं फ़ैन के नीचे ना कम से कम सात से आठ मिनट के लिए ना सूखने के लिए दे दूँगी, जिससे क्या होगा ना थोड़ा सा जो चावल में एक्स्ट्रा पानी है ना वो अच्छी तरीके से ना सूख जाएगा। तो इसे फ़ैन के नीचे आप ऐसे सूखने के लिए दे देना, मतलब कि इससे जो होता है ना नमी निकल जाएगी। उसके बाद फिर ये देखो ये एकदम अच्छी तरीके से आठ से नौ मिनट में अच्छी तरीके से थोड़ा ड्राई हो चुका था। तो अब मैं इसे चावल को ना अच्छी तरीके से ना थोड़ा भूंज लूँगी। तो इसे मैं लो फ्लेम पे अच्छी तरीके से भूंजूँगी। तो आप इसे ऐसे ही चलाते जाना, पहले फ्लेम को थोड़ा लो करेंगे, उसके बाद फिर फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से ना हम लोग भूंज लेंगे। आपको इसे तब तक भूनना है जब तक ये थोड़ा गोल्डन ब्राउन ना होने लगे। जब ऐसा गोल्डन ब्राउन होने लगेगा और थोड़ा सा ना एकदम ये ड्राई होने लगेगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये चावल अच्छी तरीके से भून चुके हैं। हमारी तरफ तो इस तरह से भुने हुए भी चावल मिलते हैं, तो अगर आपकी तरफ वो अवेलेबल हो या आप वो मिलते हो ना तो आपको इतना प्रोसेस नहीं करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट बना सकते हो। तो ये देखो, लेकिन एक घर पे ना हम लोग ऐसा फ्रेश टाइप से बनाते हैं और एकदम हेल्दी होता है ना तो ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो ये देखो एकदम अच्छी तरीके से चावल भून चुकी है। अब इसे मैंने प्लेट पे अच्छी तरीके से ट्रांसफ़र कर दिया। तो ये देखो एकदम हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है ना, तो इस तरह की एकदम कंसिस्टेंसी होगी। अब उसके बाद फिर अब हम लोग इसे ग्राइंडर में ट्रांसफ़र करेंगे और इसे अच्छी तरीके से हम लोग ना ग्राइंड कर लेंगे। तो इस एकदम बहुत ज़्यादा भी पाउडर फॉर्म में नहीं करना है, मतलब पाउडर फॉर्म में होगा लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं, मतलब हल्का बस दरदरापन होगा, एकदम थोड़ा सा होता है ना दरदरापन, एकदम हल्का होना चाहिए। उससे क्या होगा ना, जब आप इसे खाओगे ना तो एकदम ऐसा चिपकेगा नहीं मुंह में, तो अच्छा रहेगा। तो आप इसे ध्यान रखना कि एकदम बहुत ज़्यादा भी पाउडर फॉर्म में नहीं, हल्का दरदरापन होना चाहिए। तो आप देख लेना कंसिस्टेंसी। उसके बाद फिर मैंने इसे छन्नी से ना अच्छी तरीके से छान लिया। तो आपके पास कोई भी स्ट्रेनर हो आप उससे छान लेना।
तो ये देखो एकदम मैंने इसे अच्छी तरीके से छान लिया, कुछ भी एक्स्ट्रा होगा ना वो मैंने इसे अच्छे तरीके से निकाल लिया। उसके बाद फिर मैंने इसमें एक कप तगार डाला है। तो ये मार्केट में ईज़िली अवेलेबल होता है, तो आप उसे यूज़ कर सकते हो या फिर आप इसे घर पे ही बना सकते हो। मैंने बेसन के लड्डू वाली रेसिपी में तगार की ये रेसिपी शेयर की है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ग्राइंड किया हुआ डाला, एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर भी डाला था। उसके बाद यहाँ पे मैं पाँच से छः टेबल स्पून ना घर की एकदम घी मैंने ऐड की है। तो आप कोई भी घी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो आप ना अगर मान के चलो आप बना रहे हो और थोड़ा सा आपका ड्राई लग रहा है लड्डू, तो आप इसमें एक्स्ट्रा घी भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऐसे पाँच से छः चम्मच घी डाला है, तो उतना में आराम से हो गया था। तो ये देखो इसे अच्छे तरीके से फिर मैं मिक्स कर लूँगी। ऐसे एकदम अच्छी तरीके से जब आप मिक्स करोगे ना तो आपको खुद एकदम बाइंडिंग पता चलने लगेगा, आपको लगेगा कि लड्डू एकदम आराम से बन जाएगी। उसके बाद फिर मैं इसे अपने बीच में मिश्रण को अपनी हथेली में रखूँगी और इसे हल्का हल्का प्रेस करते जाऊँगी। और ये देखो कितना ईज़िली लड्डू बन गया। कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे कोई हाथों में घी लगाने का या कुछ करने का, बहुत ही ईज़िली बन जाता है, बहुत ही कम मेहनत में, बहुत कम चीज़ों में बन के रेडी हो जाता है। मुझे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और बहुत ही बढ़िया लगता है। आप चाहो तो इसे महीनों तक स्टोर करके एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हो और इसे कभी भी खा सकते हो, या फिर आप ट्रैवल कर रहे हो तो आप वहाँ भी लेके जा सकते हो। तो आप ज़रूर इसे एक बार बना कर देखना और मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और और भी सारी रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ ना वो आपको कैसी लगती है। और मुझे ये भी ज़रूर बताना कि आप तीज में ये बनाते हो कि नहीं। तो अगर आप ये बनाते होगे ना तो आपको पता होगा कि इसका टेस्ट कितना बढ़िया लगता है। और आपने कभी नहीं बनाया है ना तो मेरे रिकमेंडेशन से आप एक बार ज़रूर इसे घर पे बनाओ, आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा खाने में। तो अगर आप यहाँ तक आ गए हो तो वीडियो को थोड़ा लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करो। ऊपर से मैंने थोड़ा सा केसर इसमें ऐड किया है और उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए ना इलायची, सॉरी मैंने यहाँ पे पिस्ता और उसके बाद फिर मैंने बादाम का, बादाम को बारीक चॉप करके रखा था तो मैंने वो इसमें मैंने ऐड किया। तो आप घर पे बना रहे हो तो नॉर्मल इस तरह से लड्डू बना के खा सकते हो और रख सकते हो। आपको ज़रूरी नहीं है कि आप गार्निश करो, मुझे तो आपको वीडियो में दिखाना होता है इसलिए मैं इसे गार्निश कर देती हूँ। तब जल्दी सब यहाँ तक आ गए हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, प्लीज़ सब्सक्राइब करो। तब तक मैं चली, बाय।